Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको रेडीमेड जो skirt होती है उसको छोटी करना बताऊंगी, उसको छोटा कैसे करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करना। तो देखिए ये skirt है, ये रेडीमेड है, इसमें पीछे की तरफ तो इलास्टिक है, आगे बेल्ट लगी हुई है। और यहाँ पे देखो इसमें इसमें दो लेयर बन रही है और इसमें नहीं तो नीचे से cutting कर सकते हैं क्योंकि इसमें नीचे भी kadhai और समोसा लेस लगी हुई है, और ऊपर से करेंगे तो भी हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और सारी फिनिशिंग भी चली जाएगी। तो हम इसको कहाँ से छोटी करें, अब पहले इसकी लेंथ देखते हैं कितनी है, इसको नाप के देखते हैं। ये देखिए इसकी लेंथ फ्रेंड्स, इसकी छियालीस इंच लेंथ है और मैंने इसकी लेंथ इकतालीस इंच तैयार करनी है। तो हम यहाँ से बीच से कट करेंगे तो ये पाँच इंच एक्स्ट्रा है, तो हम चार इंच कपड़ा निकालेंगे, आधा इंच तो ऊपर के हिस्से में और आधा नीचे वाले में, एक इंच तो हमारा मार्जिन चला जाएगा silai में। तो हमें चार इंच कपड़ा निकालना है इसमें से एक्स्ट्रा जो है, ये छियालीस इंच है, हमें इकतालीस चाहिए, तो हम चार इंच निकालेंगे और एक इंच silai में चला जाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो कट ना करें, बहुत काम आने वाली चीज़ है। रेडीमेड हम लेके आते हैं ये skirt वगैरह तो उसमें हमें बड़ी दिक्कत आती है, तो वीडियो कट नहीं करें। तो यहाँ से देखेंगे इस नीचे वाले जोड़ से हम पाँच इंच ले लेंगे ऊपर और चार इंच कपड़ा ऐसे निकालेंगे। तो पहले हम पाँच इंच पे एक मार्क लगा लेंगे पूरे इस पे, पूरी skirt पे ऐसे पाँच पाँच इंच पे ये जो जोड़ है यहाँ से पाँच पाँच इंच पे हम निशान लगाते जाएंगे पूरी skirt पे ऐसे। अब हमें जो कपड़ा निकालना है चार इंच का वो लेंगे, यहाँ से हम कपड़ा निकालेंगे, ये इतना कपड़ा निकल जाएगा। चार चार इंच पे हम यहाँ लगा देंगे पूरे पे निशान ऐसे। ये हो गए निशान। ऐसे ही हम दूसरी तरफ लगा लेंगे, हमें दोनों तरफ ये निशान लगा लेने हैं जिससे छोटा बड़ा ना कटे, बराबर कटेगा। और वैसे एक साथ इसको काट नहीं सकते क्योंकि इसके नीचे लाइनिंग लगी हुई है, वो हमें हटानी होगी साइड में, और फिर ऊपर के कपड़े की cutting करेंगे। तो मैं चारों तरफ लगा लेती हूँ ये पाँच पाँच इंच पे, फिर जो कपड़ा निकालना है वो चार इंच का निशान, ये ऐसे मैंने चारों तरफ इसमें ये निशान लगा दिए हैं। अब हम इसकी cutting करेंगे। तो पहले हम इसका जो अस्तर है अंदर से उसको हटाएंगे, वो इसमें अलग से है, इसके साथ ज्वाइंट नहीं है, बिल्कुल अलग है। वो लास्टिक में ऊपर ज्वाइंट हो रहा है, वैसे अलग है।
ये देखिए ऐसे इसमें हाथ डाल के और ये अस्तर है, इसको हम अलग कर लेंगे। ये ध्यान रखें कभी अस्तर को भी साथ में कट कर दो। ऐसे हाथ देंगे अंदर इसमें तो हमें पता लग जाएगा कि हमारा अस्तर नहीं आ रहा। और ऐसे शुरू करेंगे कट करना, ऐसे बीच से हम कैंची चलाएंगे, ऐसे इसको शुरू कर देंगे। और अस्तर को हटाते हुए ध्यान में रखते हुए जो हमने निशान लगाया था उस पर हम पूरे पे इस पे cutting कर लेंगे। मैं इसकी cutting आराम से नीचे रख के और फिर करूँगी, कहीं अस्तर ना कट जाए, ध्यान से करनी पड़ेगी, फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने cutting कर ली है इसकी, ये कर ली है। और इसमें देखो ये ऊपर का हिस्सा आ गया और ये नीचे का है। अब हम करेंगे क्या, इसको अस्तर को इलास्टिक की तरफ निकाल लेंगे पूरे अस्तर को ऐसे। तो ये अब करना क्या है, देखो ये जो skirt है ये ऊपर से भीड़ी होती चली जाती है, नीचे से इसमें फ्लेवर ज़्यादा होता है। तो हमने चार इंच कपड़ा जो बीच से पट्टी निकाल दी इसकी, तो अब हम इसमें जोड़ेंगे तो छोटा बड़ा आएगा, नीचे वाला हिस्सा बड़ा लिगड़ेगा, तो हम उस पर टाँका लगाएंगे। पहले हम इसको अच्छे से नाप के देखते हैं। ये देखिए, ये देखो कम से कम दो ढाई इंच बड़ा पड़ रहा है। तो हम इसमें दोनों तरफ जोड़ है तो दोनों तरफ एक एक डेढ़ डेढ़ इंच कपड़ा दबा देंगे, जितना भी एक्स्ट्रा है उसको आधा एक साइड और आधा एक साइड दबा देंगे, silai लगा देंगे इस पे ऐसे। ये मेरा लगभग दो या ढाई इंच है तो मैं एक सवा इंच इधर दाब दूंगी कपड़े को और इतना ही दूसरी साइड दाब दूंगी silai लगा के। ऐसे इसमें silai लगा लेंगे। ये देखिए, और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकला था इसको कट कर देंगे। ऐसे ही हम इधर silai लगाएंगे। ऐसे ये लग गई silai. अब हम इस पे जोड़ लगाएंगे। ये देखिए अब ये जो इसकी लाइनिंग थी इसको हम लास्टिक की तरफ बाहर निकाल लेंगे पूरी को और फिर इसको देखेंगे। ये जो नीचे वाला घेरा है ये सीधा रखा है, तो जो ऊपर वाला ज्वाइंट करेंगे उसको भी ऐसे ही सीधा पकड़ते हुए और दोनों को अटैच कर देंगे। ये देखिए ऐसे इस पे हम पूरी पे silai लगा देंगे।
अच्छे से पकड़ के आप इसको बराबर करके ही सिलाई लगाएं, क्योंकि ये थोड़ा झंझट सा है, इसमें लाइनिंग भी है, तो इसको अच्छे से सिलाई लगाएं फिनिशिंग के साथ। इस सिलाई को हम कंप्लीट करके फिर इस पे हम एक लगाएंगे लेस, गोटा वाली लेस लगाएंगे जो इसमें ऑलरेडी पहले से भी लगी हुई है, तो वही लेस हम इसमें लगा देंगे, तो किसी को ये भी पता नहीं चलेगा, ऐसा नहीं लगेगा कि यहाँ से छोटा किया है और जोड़ लगाया है, ये ऐसा लगेगा। ये देखिए, इसको अंदर की तरफ ले लेंगे, अंदर की तरफ ले लेंगे, तो जहाँ तक सिलाई लगे वहाँ तक चले और फिर दिक्कत आने लगे तो इसको सीधा कर देंगे ऐसे अंदर की तरफ, सारे कपड़े को उठा के अंदर कर देंगे। अब आसानी से टाका लग जाएगा। ये देखिए, ऐसे हम इसकी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे और बिल्कुल बराबर आया है, कहीं से भी छोटा बड़ा नहीं आया। ये देखिए, सिलाई हो गई कंप्लीट। अब दिखाती हूँ आपको मैं इसे सीधा करके। ये देखिए, ये जोड़ है, ये देखो इसमें पहले से थे दो जोड़ और एक जोड़ ये आ गया। अब इस पे हम जैसे इसमें पहले से लगी हुई है ना जोड़ों पर गोटा लेस, वही हम यहाँ लगा देंगे, जिससे इसकी सुंदरता बढ़ जाएगी और पता भी नहीं चलेगा कि इसमें जोड़ है। इसको ऐसे फैलाएंगे, लाइनिंग को वहीं इलास्टिक की तरफ रखेंगे और ऐसे फैलाते हुए इसको अच्छे से इस जोड़ पर ये लेस अटैच कर देंगे। ये देखिए, मैंने लेस लगा दी इसकी, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको सीधा कर देती हूँ अच्छी तरह से और फिर आपको दिखाती हूँ। इसमें बिल्कुल देखो कितनी सुंदर फिनिशिंग आई है और पता भी नहीं चल रहा है यहाँ से कट किया है। और ये तरीका बड़ा ही आसान है, अच्छा है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें और कमेंट में ज़रूर बताएं वीडियो मेरी कैसी लगी। देखो इसकी लेंथ मैंने जितनी चाहिए थी उतनी रेडी हो गई। चार इंच कपड़ा इसमें से निकल गया और ये बिल्कुल इकतालीस इंच की ही है। ये देखिए, ये पट्टी निकाल दी इसमें से मैंने। Thank you, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे।